प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube चैनल में। तो देखो बच्चों, हम लोगों ने ये जो चैप्टर नंबर फाइव है इसको स्टार्ट किया है। इसमें हमारा लेक्चर नंबर वन कंप्लीट हो चुका है। तो लेक्चर नंबर वन में हमने क्या जाना था, हम लोगों ने स्नो के बारे में पढ़ा था और हेल के बारे में पढ़ा था, ठीक है। अब यहाँ पर इस लेक्चर में हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पर हम मेनली पढ़ने वाले हैं रेनफॉल के बारे में, ठीक है। जो बारिश होती है ना हमारे अर्थ के ऊपर, हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं कि किस प्रकार से बारिश होती है और बारिश के कितने टाइप्स होते हैं, ये भी हम यहाँ पे समझने वाले हैं। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पर हमें ये रेनफॉल के बारे में पढ़ना है, लेकिन उससे पहले ना यहाँ पर एक एक्टिविटी दी गई है जिसको हम यहाँ पर करने वाले हैं, ठीक है। तो चलो मैं आपको एक्टिविटी के बारे में बता देती हूँ। आपको क्या करना है ना, एक कंटेनर ले लेना है जिसका लीड यानी जिसका ढक्कन कैसा होना चाहिए, मेटल का होना चाहिए। देखो यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ना, ये कैसा होना चाहिए, मेटल का होना चाहिए, ठीक है, किसी भी मेटल का हो, आपको ले लेना है। और फिर क्या लेना है आपको, वो हैमर लेना है यानी कि हथौड़ा, ठीक है। और, और क्या लोगे, हथौड़ा ले लीजिएगा। फिर वो जो ढक्कन है ना, मतलब जो उसकी लिड है, उसे आप निकालिएगा और उसका अपर साइड में आपको वो कील की सहायता से, कील भी लेना है यानी नेल लेना है, और हैमर की सहायता से उसके ऊपर आप मारिएगा। और ध्यान रखना कि वो ढक्कन में कहीं छेद ना हो जाए, मतलब ढक्कन में छेद नहीं होना चाहिए। आपको ऐसे छोटा छोटा उसके ऊपर ना आ, मतलब टोचे लगा देने हैं, पंचेस लगा देने हैं, ठीक है। इतना काम आप जब कर लोगे, फिर उसके बाद आप क्या करोगे, वो जो हमारा कंटेनर है ना, देखो ये जो कंटेनर है इसमें पूरा खौलता हुआ पानी डालना। देखो बस उबला हुआ पानी नहीं डालना है, खौलता हुआ पानी डालना है जिसके अंदर से निकलती हो भाप यानी कि वेपर, ठीक है। वैसा पानी आप इसके अंदर डाल दीजिएगा। फिर इस ढक्कन को कस के बंद कर देना और ढक्कन के ऊपर ये बर्फ के जो टुकड़े होते हैं, आइस क्यूब्स आप डाल दीजिएगा। और इसके ऊपर जो नमक होता है ना, नमक, ठीक है, नमक भी इसके ऊपर मुट्ठी भर डाल देना, ठीक है, ऐसे करके। चलो इतना काम जब आप कर लोगे तब आपको इसमें क्या दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा प्यारे बच्चों बारिश, यानी कि आपको रेनफॉल पता चलेगा कि कैसे होता है। देखो जैसे अब इसको थोड़ी देर जब आप ऑब्जर्व करोगे ना, आपको पता चलेगा कि जो पानी है, अब क्योंकि ये भाप बन करके ऊपर जा रहा है, अब ये ऊपर जाएगा तो क्या होगा, देखो इसको कहीं बाहर निकलने की जगह तो मिलेगी नहीं, तो फिर ये ढक्कन में चिपक जाएगा। और ढक्कन में चिपकने के बाद जब यहाँ पर इसको ठंडा मिलेगा ना, क्योंकि ऊपर हमने बर्फ रखा हुआ है, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन इसका होगा और फिर ये वाटर ड्रॉपलेट्स में चेंज हो जाएगा। और धीरे धीरे करके जो हमने वहां पे पंचेस लगाए थे ना, उसमें वो पानी इकट्ठा होगा और फिर बारिश हो जाएगी इस बॉटल के अंदर। तो जैसे इस बॉटल के अंदर हमने बारिश करवाई ना, वैसे ही हमारे एटमॉस्फेयर में भी बारिश होता है, यानी जो पानी है वाष्प बन करके ऊपर जाता है, ऊपर जाने के बाद कंडेंस होता है और मतलब कंडेंसेशन का प्रोसेस होता है, फिर बादल बनते हैं और उससे बारिश होती है, ठीक है। तो आइए हम इसके बारे में समझते हैं। चलिए यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा, है ना, ये ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन में वही बातें दी गई हैं। आओ अब हम हमारा जो मेन टॉपिक है रेनफॉल, इसकी बात करते हैं। देखिएगा We generally get water in the form of rainfall, है ना, मतलब मोस्ट ऑफ द पानी हमें रेनफॉल से ही मिलता है, ठीक है। सुनिए, the temperature of the air with water vapour reduces when it goes higher, यानी जब ऊपर जाता है ना, वाटर का जो वेपर है यानी जो वाष्प है, जब ये ऊपर जाता है तो इसका टेम्परेचर क्या होता है प्यारे बच्चों, मतलब कम होने लगता है, राइट। फिर जब कम होता है तो क्या होता है देखिएगा, कंडेंसेशन यहाँ पे हो जाता है वेपर का, जो वो वाष्प रहते हैं उनका कंडेंसेशन होता है, जिसकी वजह से वो वाटर ड्रॉपलेट्स में बदल जाते हैं और फिर यहाँ पे जो बादल है ना वो भी बनते हैं। Clouds form when the condense water droplets and dust particles accumulate, यानी कहने का मतलब क्या है, देखो अब ये वो वेपर ऊपर गया, ठीक है, जब इसको ठंडा वातावरण मिलेगा तब ये वाटर ड्रॉपलेट्स में चेंज हो जाएगा। फिर उसके बाद जो वहाँ पे ये डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, क्योंकि डस्ट पार्टिकल्स धूल के कण ऐसे ऐसे घूम रहे हैं, हमेशा एटमॉस्फेयर में घूम रहे हैं, ठीक है, तो ये धूल के कण और जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं ना, जब एक साथ आ जाते हैं, ठीक है स्टूडेंट, तो फिर यहाँ पे ये बादल बनाते हैं, क्योंकि बादल है क्या, बादल वही है, ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं और जो धूल के कण हैं जब एक साथ मिलकर के आ जाते हैं, this is called a cloud, ठीक है, इसी को हम क्या कहते हैं, क्लाउड कहते हैं, ठीक। फिर क्या होता है देखिएगा, जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं ना वो साइज में इंक्रीज होते रहते हैं, क्योंकि वाटर ड्रॉपलेट्स बनते रहेंगे, पहले छोटा फिर थोड़ा और बड़ा फिर थोड़ा और बड़ा, ऐसे करके ये बड़ा होता जाएगा, ठीक है। और जब ये, क्योंकि अब जब छोटा रहेगा तब तो ये आराम से एटमॉस्फेयर में फ्लोट करेगा, घूमेगा, तैरेगा, लेकिन जब ये क्या हो जाते हैं, काफ़ी भारी हो जाते हैं, तो अब वो बादल उनको रोक के नहीं रख सकता, जब भारी हो जाते हैं तब ये जमीन पे गिर जाते हैं, and this is called the rainfall. इसी को क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों, रेनफॉल कहा जाता है। देखो लिखा है when they can not float in the air any more, जब ये एयर में और, अ, नहीं फ्लोट कर सकते है ना, क्योंकि इनका जो वेट है वो काफ़ी भारी हो चुका है, तो फिर क्या होता है, ये हमारे ज़मीन पे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं ग्राउंड पे, and this is called the rainfall. इसी को क्या कहा जाता है, रेनफॉल कहा जाता है, ठीक है। चलो याद रहेगा, समझ में आया, एकदम सिंपल सा है। देखो ये वाटर वेपर गए ऊपर, ऊपर जाने के बाद क्या हुआ, इनको ठंडा वातावरण मिला तो ये कंडेंस होकर के वाटर ड्रॉपलेट्स बन गए, फिर धूल के कण भी रहेंगे, सब एक साथ मिलकर के बादल का निर्माण कर देंगे, ठीक। अब ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स है ये बड़े होते जाएँगे, धीरे धीरे करके बड़े होंगे बड़े होंगे। अब ये बादल इनको रोक करके नहीं रख सकता, तो फिर ये गिर जाएँगे नीचे। चलो भैया आ जाओ तुम, ये लो बारिश होने लगी, झम झम झमझमा झम झम बारिश हो गई, ठीक है। तो इस प्रकार से जो रेनफॉल है वो होता है हमारे अर्थ के ऊपर। चलो अब उसके बाद हम यहाँ पे बात करने वाले हैं प्यारे बच्चों टाइप्स ऑफ रेनफॉल। तो रेनफॉल के हमें तीन टाइप्स पढ़ने हैं, कन्वेक्शनल रेनफॉल, और उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा आप लोगों का ओरोग्राफिक रेनफॉल, और तीसरा आएगा साइक्लोनिक रेनफॉल, ठीक है। आइए हम तीनों के बारे में पढ़ेंगे। कन्वेक्शनल रेनफॉल, देखो आप इसको देख करके डरना मत, इतना बड़ा बड़ा क्या लिखा है हमें तो समझ नहीं आएगा, सब समझ में आएगा, बिल्कुल भी चिंता मत करना। पहले मैं आपको ये एक्सप्लेनेशन समझाऊँगी, फिर उसके बाद ये जो डायग्राम दिया गया ना इसको समझाऊँगी, फिर आपको ये बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। आइए देखते हैं। देखिए थोड़ा सा ना इसको और ऊपर ले लेती हूँ, चलो देखिए इक्वेटोरियल एरियाज में क्या होता है कि जो सरफेस है ना वो हीट होता है। क्यों गर्म होता है? बिकॉज ऑफ सन्स हीट। क्योंकि देखो अब क्योंकि हमें पता है कि ये हमारा अर्थ है, अर्थ का ये जो ट्रॉपिकल रीजन होता है ना, यहाँ पे सन रेज कैसी पड़ती है, पूरी की पूरी परपेंडिकुलर पड़ती है। इसके लिए क्या बोला गया है कि जो इक्वेटोरियल एरियाज होते हैं ना, वो सन के हीट के कारण क्या होते हैं, यहाँ पे गर्म हो जाते हैं, ठीक है। तो जब ये सरफेस इसका गर्म होगा, जब हमारे अर्थ का सरफेस गर्म होगा, तो यहाँ पर जो एयर है इसके आसपास में वो भी गर्म हो जाएगा। अरे है कि नहीं? अब ये सरफेस इसका गर्म हुआ तो जो एयर है वहां पे जो इधर उधर मंडरा रहा है वो भी तो गर्म होगा। अब गर्म होने के बाद क्या होंगे देखिएगा, ये जो एयर है ना, ये मतलब जब गर्म हो जाता है तो ये फैलता है, it spreads and becomes lighter. मतलब देखो ये ये क्या होगा, स्प्रेड होगा और फिर वो हल्का हो जाएगा। लाइटर यानी क्या होता है, हल्का हो जाना। अब हल्का अगर एयर हो गया तो फिर ये मूव करेगा अपवर्ड, यानी वो ऊपर की तरफ जाएगा। देखो जब ये हल्का हुआ तो ये जाएगा भाई साहब ऊपर, अरे ठीक है, वो कहाँ पे जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा, मूव्स अपवर्ड। फिर the air cool down when it goes upward. जब ये ऊपर की तरफ जाएगा ना तो फिर जो पानी है वो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, ठंडा हो जाएगा। पानी नहीं, वो जो एयर की मैं बात कर रही थी वो ठंडा होगा। और ठंडा होने के बाद देखो क्या होगा, अब एक आ, मतलब एक बात आपको बताती हूँ, जो हमारा कोल्ड एयर होता है ना, इसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी क्या होती है, कम होती है एज कंपेयर टू द गर्म एयर। यानी जो गर्म एयर होता है वो ज़्यादा मॉइस्चर को होल्ड करके रख सकता है और ठंडा एयर कम रख सकता है, ठीक है। तो जब ये ऊपर की तरफ जाएगा ना, सुनते रहना, हर एक चीज़ आपको क्रिस्टल क्लियर होंगी। देखो जो एयर है वो गर्म होकर के ऊपर की तरफ जा रहा है, इसमें वाटर मतलब जो वेपर्स है ना वो काफी ज्यादा है। ऊपर जाने के बाद ये क्या होगा, ठंडा हो जाएगा। अब ठंडे हवा की जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है ना वो क्या होती है, कम होती है। वेपर होल्डिंग कैपेसिटी क्या होती है, कम होती है, जिसकी वजह से क्या होगा, ये जो पानी इसके अंदर भरा हुआ है, जो वाटर वेपर है वो क्या हो जाएंगे, वो कंडेंस हो जाएंगे, राइट। और कंडेंस होकर के यहाँ पे बादल बनेंगे और फिर उनसे बरसात हो जाएगी, and this is called the convectional rainfall, ठीक है। देखो यहाँ पे वही सारी बातें दी गई है कि क्या होता है, कंडेंसेशन होता है वाटर वेपर का और फिर उसके बाद ये बारिश हो जाती है, and this is your convectional rainfall. बहुत सिंपल है, देखो आपको बताती हूँ। ये सरफेस हो रहा है गर्म, लो भैया गर्म हो गया। अब जो वाटर ये एयर है वो गया ऊपर, ऊपर जाने के बाद इसका टेम्परेचर हुआ डाउन, टेम्परेचर डाउन होने की वजह से ये बन गए लो भैया बादल। मतलब जो अब इसके अंदर वेपर थे ना वो वाटर वेपर बन चुके हैं, पानी की बूंदें बन चुकी हैं। अब फिर क्या होगा, जब बादल बन जाएंगे, जब ये बूंदें बड़ी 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 होती जाएंगी तो फिर ये बारिश के रूप में जमीन के ऊपर गिर जाएंगी, एंड इसी को हम क्या कहते हैं प्यारे दोस्तों, कन्वेक्शनल रेनफॉल कहते हैं, ठीक है। चलो यहाँ तक बात समझ में आई। अब देखो ये कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे होता है हम देखते हैं जरा।
इक्वेटोरियल एरियाज में क्या होता है, such type of rainfall, rainfall occurs almost daily in the afternoons, यानी कि जो हमारे इक्वेटोरियल रीजन्स है ना, वहाँ पर क्या होता है प्यारे बच्चों, इस टाइप का जो रेनफॉल है वो हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। एंड रेनफॉल जो है मतलब बारिश जो है, इसके साथ साथ क्या क्या आता है, लाइटनिंग यानी बिजली भी कड़कती है और बादल भी गरजते हैं, ठीक, आपने देखा होगा। एंड फिर यहाँ पे बताया गया है कॉन्गो बेसिन जो है अफ्रीका एंड अमेज़न बेसिन जो है साउथ अमेरिका का, यहाँ पर ये कन्वेक्शनल टाइप का जो रेनफॉल है वो होता है। Such a rainfall occurs in a very limited areas in the world, यानी कि ये वाला जो हमारा रेनफॉल है वो वर्ल्ड के बहुत ही लिमिटेड एरिया में होता है, ठीक। चलो कन्वेक्शनल रेनफॉल के बारे में अगर आपसे पूछा तो आप ये एक्सप्लेन कर देना और जो इसका डायग्राम है ना ये बना देना, बस आपका काम खत्म, आपको पूरे पूरे नंबर मिल जाएँगे, ठीक। चलो अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं ओरोग्राफिक रेनफॉल की, ठीक है। ओरोग्राफिक रेनफॉल कैसे होता है, आओ जरा हम समझते हैं प्यारे दोस्तों, ये भी बहुत सिंपल है। देखो आपको बताती हूँ, देखिए जब हवा किसी महासागर से होते हुए या फिर किसी मतलब वाटर के सोर्स से होते हुए आएगी तो उसके अंदर मॉइस्चर ज़्यादा होगा, है ना। मैं आपको बताऊं अगर तो देखो प्यारे बच्चों देखते रहना, ये देखो ये हमारा क्या है, ये हमारा अरेबियन सी है, राइट। अब क्या हुआ, यहाँ पे सूरज की किरणें पड़ी, देखो सूरज की किरण इधर सीधा पड़ रही है तो यहाँ की जो हवा है वो गर्म हो जाएगी। अब हवा जब गर्म होती है तो इसकी जो मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है, तो इसके अंदर जो मॉइस्चर है, जो ये वेपर है वो आ जाएगा। फिर अब हवा जो है ऐसे करके वो मूव कर रही है, जब ये जा रही थी ना तो बीच में ये आ गया सह्याद्री माउंटेन, ठीक है, सह्याद्री हिल्स आ गया, जिसने इसको रोकने की कोशिश की, ठीक है, इसने इसको रेजिस्ट किया। अब ये मतलब क्या हुआ, अब इसका जो मूवमेंट है ना, जो अभी ऐसे लहराते हुए बह रहा था, अब ये अपवर्ड जाने लगेगा, ये ऊपर की तरफ जाने लगेगा, ये गर्म हवा। और जब ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाने के बाद इसका जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा कम होगा। कम होने की वजह से अब क्योंकि हमने पढ़ा था कि water holding capacity cool air की क्या होती है, कम होती है, तो यहाँ पे ये बादल बन जाएंगे और बादल बन जाने के बाद यहाँ पे बारिश कराते हुए ये जो हवा है वो निकल जाएगी, ठीक है। तो अब ये जो हवा निकली ना, अब ये थोड़ी ठंडी है, फिर धीरे धीरे जा करके यहाँ पर आकर के ये गर्म होगी, देख रहे हो, यानी कि इसके इस पहाड़ के इस साइड तो ये काफी ज्यादा बारिश करवाएगी, लेकिन दूसरे साइड में ये बारिश नहीं करवा पाएगी, क्योंकि जब तक ये यहाँ पे पहुंचे तब तक जो इसका वाटर था वो खत्म हो चुका था। समझ आ रहा है, इसमें जो वेपर था वो क्योंकि यहीं पे वो कंडेंस होकर के इसने बारिश करवा दी ना, अब ये कहाँ आगे जाएगा, कहाँ बादल बनाएगा, ठीक है। तो यही जो हमने बारिश यहाँ पे देखा, this is called your orographic rainfall. मतलब बीच में कोई ना कोई ना कोई रुकावट आ जाती है, जिसकी वजह से जो एयर होते हैं वो अपना डायरेक्शन चेंज करके उसी एरिया में, अ, क्या करवा देते हैं, बारिश करवा देते हैं। तो this is your, अ, क्या है, ओरोग्राफिक रेनफॉल, ठीक है, समझ आया। देखो यहाँ पर जा रहे थे ऊपर, इसने आके रोक दिया, ऊपर गए, कंडेंस होकर के बारिश करवा दी। दूसरे साइड में कम बारिश होती है, इस साइड में ज़्यादा बारिश होती है। तो आइए जरा अब हम समझते हैं कि इसमें क्या-क्या बातें लिखी गई हैं। देखिए विंड कहाँ से आता है, जब लेक्स और सी से आता है तो फिर ये इस, इसके अंदर क्या होता है, मॉइस्चर होता है। मॉइस्चर लेडन, मॉइस्चर लेडन का मतलब क्या होता है, लेडन यानी क्या होता है कि इसके अंदर मॉइस्चर भरा हुआ होता है, मॉइस्चर से पूरा लदा हुआ होता है, ठीक है। And they are obstructed by high mountain ranges coming in their way, यानी अब ये जो हवा है वो बह रही है, लेकिन जब माउंटेन रेंजेस आते हैं, ऊँची ऊँची माउंटेन रेंजेस, जैसे यहाँ पे सह्याद्री आया था, तो इनके रास्ते में जब आते हैं ना तो फिर ये क्या होता है, ये अपवर्ड ऊपर की तरफ जाने लगते हैं, है ना, slope of the mountain, and the temperature of these winds drop and condensation occurs and rainfall, मतलब जो टेम्परेचर है, राइट, अब उसका डाउन होगा, फिर यहाँ पे कंडेंसेशन का प्रोसेस होगा और फिर जाके बारिश जो है वो हो जाएगी, है ना। तो ये क्यों हुआ, because of obstruction of the mountains, यानी माउंटेन जो है वो एक मतलब उसको रेजिस्ट कर रहा है ना, ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या हुआ, इस टाइप की बारिश हो गई, this type of rainfall occurs, right. अब सुनना, चलो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया। अब इसके आगे की कुछ और बातें बता देती हूँ। देखो जब जो विंडवर्ड साइड है ना माउंटेन का, वहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है। विंडवर्ड यानी क्या, जो ये वाला साइड है, ये वाला, ठीक है, यहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है, जबकि लीवर्ड में कम होती है। लीवर्ड यानी ये पीछे वाले की बात की जाए, यहाँ की देखो विंडवर्ड यानी दिस वाला जहाँ पे ये वाली साइड, और लीवर्ड यानी ये वाली, यहाँ पे कम बारिश होगी, यहाँ पे ज़्यादा बारिश होगी। क्यों होगा मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अच्छा और क्या बताना है, तो ये याद रखना, ठीक है, ये मुश्किल होता है याद करने में, याद कर लेना। और क्या देखो, and amount of water vapour in the reduces after crossing the mountain, मतलब जब माउंटेन को क्रॉस कर लेता है तो जो इसका, अ, वाटर वेपर का अमाउंट है वो कम हो जाता है, है ना। और फिर इसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी जो है जब ये नीचे जाएगा तो फिर बढ़ेगा ना। And the leeward side of the mountain gets lesser rainfall and hence this area is identified as rain shadow area. यानी कि जो लीवर्ड एरिया है यहाँ पे कम बारिश होगी तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं रेन शेडो एरिया, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। मैं आपको दिखा देती हूँ, देखो ये है हमारा रेन शेडो एरिया, ये देख रहे हो, अरे कहाँ जा रहे भैया, रुक जा, ये देखो रेन शेडो एरिया, देखो दिस वाला, and this is, uh, Sahyadri, uh, Sahyadri hill, और ये कोंकण का तट है, ठीक। और यहाँ से और कुछ बातें बता दूँ आपको कि the effect of monsoon rainfall is important when we think of the Indian subcontinent. चलो इसको छोड़ो, है ना, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट था मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये डायग्राम आप बना सकते हो जब आपसे ओरोग्राफिक रेनफॉल पूछे तो, और ये एक्सप्लेनेशन आप दे सकते हो, ठीक है, काफ़ी आसान है, डायग्राम को देख करके आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो। फिर अब ये आता है साइक्लोनिक रेनफॉल। साइक्लोनिक मतलब चक्रवात, ठीक है। देखो ये साइक्लोन जब आता है ना, गोल गोल करके हवा घूमने लगती है, ठीक है, तो इस टाइम पे भी बारिश होती है, तो जो बारिश होती है ना उसको हम कहते हैं साइक्लोनिक रेनफॉल कहते हैं। आइए जरा इसके बारे में समझते हैं। देखो बच्चों होता क्या है, पहले आप मेरे शब्दों में समझो फिर हम टेक्स्ट बुक को पढ़ेंगे। देखो अब जो हमारी हवा है ना, उसका टेम्परेचर जब आसपास के एयर से क्या हो जाता है, कम होता है कि ज़्यादा होता है, जब कम होता है, देखो यहाँ पे लिखा है cyclone is specific air form, मतलब ये साइक्लोन कुछ और नहीं बल्कि क्या है, वो हवा ही है, क्योंकि हवा ही ऐसा गोल गोल घूम रही है ना, तो साइक्लोन क्या होता है, ये एक प्रकार से हवा का ही फॉर्मेशन होता है, है ना। तो जब क्या होता है, when the pressure of an area is less than the surrounding regions, मतलब जब किसी एरिया का प्रेशर क्या हो जाता है, कम हो जाता है उसके सराउंडिंग रीजन्स की अपेक्षा, तब जाके ये फॉर्मेशन होता है। और जो हवा है भैया, ये गोल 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 करके घूमने लगती है। अब घूमने लगती है तो क्या होता है, इसके आसपास के जो एयर है वो उनको अपने मिलाते जाती है, आगे चलते जाती है, चलते जाती है। फिर क्या होगा, तो जब ये आगे चल रही है तो ये जो बीच वाला इसके एयर होता है ना, वो ऊपर की तरफ अपवर्ड मूवमेंट करता है, ठीक है, सेंट्रल पार्ट। और ये अपवर्ड मूवमेंट के बाद ऊपर जाने के बाद जब ये ठंडा होते हैं तो फिर यहाँ पे बादल बनते हैं और फिर उसके बाद आसपास के एरिया में यहाँ पे बारिश कराते हुए जाते हैं। तो ये जो बारिश होती है इसको हम कहते हैं प्यारे दोस्तों साइक्लोनिक रेनफॉल, ठीक है। जैसे जैसे ये आगे बढ़ेगा वैसे वैसे वो वहाँ पे बारिश करवाता हुआ आगे धीरे से निकल जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिए, um, this is called cyclone, इसको साइक्लोन कहते हैं। Air from the surrounding regions comes towards the centre of the cyclone, है ना, मतलब साइक्लोन के सेंटर में आते हैं एंड स्टार्ट्स मूविंग अपवर्ड, वो ऊपर जाते हैं और जब ये ऊपर जाता है टेम्परेचर रिड्यूसेस एंड कंडेंसेशन का प्रोसेस होता है और फिर वहाँ पे बारिश हो जाती है, है ना। फिर uh, it rains in areas over which the cyclone passes, जहाँ जहाँ साइक्लोन पास होता है वहाँ पे बारिश कराते हुए जाता है, ठीक है। And cyclonic rainfall occurs more in temperate zone. देखो जो हमारे टेम्परेट जोन होते हैं ना, टेम्परेट जोन का मतलब क्या है, ये हमारे पृथ्वी, ये हमारा ट्रॉपिकल रीजन, ट्रॉपिकल के बाद ये वाला जो एरिया है इसको हम टेम्परेट जोन कहते हैं। तो टेम्परेट जोन में ये मतलब मोर इन टेम्परेट जोन, यहाँ पे ज़्यादा बारिश कराता है, ठीक है। एंड uh, उसके बाद ये थोड़ा सा एक्सटेंसिव होता है comparatively. Cyclonic rainfall occurring in tropical regions is limited in extent and it is stormy in nature, मतलब ये स्टॉर्मी नेचर का होता है और जो हमारे ट्रॉपिकल रीजन्स है वहाँ पे ये थोड़ा सा मतलब लिमिटेड एक्सटेंट में ही बारिश करवाता है, ठीक है, इसका ज़्यादा विस्तार नहीं होता है। चलो यहाँ तक आपको समझ में आया। तो तीनों टाइप के जो हमारे रेनफॉल है उनको हमने पढ़ लिया, कन्वेक्शनल, ओरोग्राफिक और फिर हमने ये देखा साइक्लोनिक, ठीक है। चलो यहाँ पे हम थोड़ा और कुछ लिखा हुआ है इसको पढ़ लेते हैं। Orographic rainfall occurs in most of the parts of the world, यानी ओरोग्राफिक जो है वो वर्ल्ड के मोस्ट ऑफ द पार्ट में ये वाली बारिश होती है। और जो कन्वेक्शनल रेनफॉल है ये रीजनल होता है, प्रादेशिक होता है। There is certainty in convectional rainfall, मतलब इसमें क्या होता है, सर्टेनिटी, सर्टेनिटी होती है, यानी कि निश्चितता होती है किसमें, कन्वेक्शनल में, राइट। फिर जो इक्वेटोरियल एरियाज में होता है कंपेरेटिवली ओरोग्राफिक और जो साइक्लोनिक है ना इसमें सर्टेनिटी नहीं होती, ये अनसर्टेन होते हैं, राइट। इसकी वजह से तो इनकी वजह से मतलब जब ये फ्लड, जब ये वाली बारिश होती है तो आप देखिएगा वहाँ पे बाढ़ आ जाएगा या फिर सूखा जैसा सिचुएशन हो जाता है, ठीक है। चलो बच्चों यहाँ तक समझ में आया। And therefore such areas prone to very heavy rainfall, floods और ड्रॉट्स फ्रीक्वेंटली, ठीक। देखो हैवी रेनफॉल का मतलब होता है फ्लड्स या फ्लड्स यानी क्या होता है, बाढ़ होता है, और ड्रॉट यानी क्या होता है, सूखा पड़ना। समझ में आया? चलो अब मैं आपको बताती हूँ क्या बताना है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है हमारे पूरे वर्ल्ड का मैप जिसमें बताया गया है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल, यानी कहाँ कहाँ पर किस प्रकार से रेनफॉल होता है। तो मोर देन 1000 मीटर, देखो जो रेनफॉल हमारा होता है ना उसको मतलब जैसे देखो बाकी की चीजें कैसे मेजर की जाती है वैसे इसको भी मेजर किया जाता है। बारिश को भी हम माप सकते हैं, बारिश को मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ये जो आप देख रहे हैं ना इसको कहते हैं रेन गेज, रेन गेज का यूज किया जाता है। तो देखो रेन गेज का यूज करके यहाँ यहाँ की बारिश को मापा गया और आपको बताया गया है कि जहाँ पर आपको ऐसा कलर दिखाई देना, आप समझ जाना कि इस एरिया में एक हज़ार एक हज़ार मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हो रही है। जहाँ पर आपको ऐसा कलर दिखे पाँच सौ, पाँच सौ से एक हज़ार मिलीमीटर के बीच में बारिश हो रही है, और लेस देन 500, 500 से लेस देन वाले जो इलाके हैं वहाँ पे आपको ऐसा कलर देखने मिलेगा। तो आओ एक बार देखते हैं, ये हमारा पूरा वर्ल्ड का मैप है, आप लोग देख सकते हो। तो इसमें आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हो, जैसे ये आपका इक्वेटर है, तो जो हमारा इक्वेटोरियल रीजन है ना प्यारे बच्चों, देखो इक्वेटोरियल रीजन में हमें ये दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर 1000 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश हो रही है, है ना। इसके अलावा कुछ ऐसे रीजन्स भी है जहाँ पर 1000 से 500 से भी कम की बारिश हो रही है, आप लोग देख सकते हो। और ये देखो, ये जो हमारे नॉर्थ पोल और साउथ पोल वाले हैं, अंटार्कटिका और वो आ, क्या कहते हैं इसको, ये अंटार्कटिका है, वो आर्कटिक है, आर्कटिक सर्कल, ठीक है। तो वहां पर देखिएगा, वहां पे तो बारिश मतलब पाँच से कम ही हो रही है, यहाँ पे ज्यादा बारिश नहीं होती क्योंकि ये फ्रिजिड जोन है ना। अब क्योंकि वाष्प वेपर ऊपर जाएगा नहीं, ऊपर जाएगा नहीं तो क्या होगा, बारिश भी नहीं होगी। क्योंकि बारिश क्यों हो रही है, कन्वेक्शनल रेनफॉल क्यों होता है, because जब एयर गर्म होकर के ऊपर की तरफ जाता है तो वो ठंडा होकर के कंडेंसेशन होता है, तब जाके बारिश होती है। तो यहाँ पे बारिश की मात्रा काफी कम है, जबकि यहाँ पर ट्रॉपिकल रीजन्स में काफी ज्यादा हमें इधर देखने के लिए मिल रहा है। तो आप इसको समझ सकते हो। चलो अब मैं यहाँ पे बात करने वाली हूँ दोस्तों रेन गेज की, ठीक है। चलो यहाँ पे हम रेन गेज पढ़ेंगे और उसके बाद उसके बाद फिर क्या, फिर वीडियो को खत्म करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम ये देखेंगे फॉग, ड्यू एंड फ्रॉस्ट। तो आइए रेन गेज के बारे में पढ़ते हैं। चलो इसी को आप डायग्राम समझ लो, आपको समझ में आ जाएगा। देखो करना क्या होता है, जैसे जो हमारा रेन गेज, रेन गेज होता है ना, ऐसे आ, मतलब इसके देखो अब इसके अंदर क्या लगा हुआ है, एक फनल लगा होता है कुप्पी टाइप का, ऐसे देख रहे हो आप, ये कुप्पी लगा हुआ है, ठीक। इसके अंदर से बारिश होगी ना तो इसके अंदर पानी जाएगा और पानी इस बॉटल में इकट्ठा होते जाता है, ठीक। फिर इकट्ठा होते जाएगा बॉटल के अंदर पानी, फिर बॉटल को जब ये आ, मतलब इसके अंदर पानी चला जाएगा, फिर बॉटल को निकालते हैं और ये मेजरिंग जार है जिसके अंदर हम डालते हैं। फिर यहाँ पर देखेंगे कि पानी का लेवल क्या है, पानी यहाँ तक आया तो हम कहेंगे 20 मिलीमीटर बारिश हुई, अगर यहाँ तक करेंगे तो 30 मिलीमीटर, यहाँ तक आया तो 40, यहाँ तक आया तो 50, इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इसको माप सकते हैं, ठीक है। और याद रखना ये जो रेन गेज है ना, इसको हम कहीं पर भी नहीं रख सकते, क्योंकि अगर आपने सोचो आपके छत से बारिश हो रही मतलब छत से पानी गिर रहा है और आपने वहाँ पर ले जा करके रख दिया, किसी बिल्डिंग के नीचे ले जा करके रख दिया, तो इसमें अनइवनली पानी आएगा, मतलब जो पानी है ना वो ठीक से नहीं आ पाएगा। अगर आप अच्छे से इसको करेक्ट एक्यूरेट डेटा निकालना चाहते हो कि कितनी बारिश हो रही है तो इसे आपको खुले में रखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो इसलिए यहाँ बोला गया है कि आप क्या कर सकते हो, ऐसा माउंट बना सकते हो तीस सेंटीमीटर तक का, यानी एक चबूतरे टाइप का, ठीक है, और उसके ऊपर ही इसको रख दो ताकि इसको कोई अवरोध ना करे, ये अपना शांति से खुले में खड़ा रहे और फिर इसमें पानी भर जाए, फिर हम इसको मेजर कर पाए, ठीक है। तो ये होता है हमारा रेन गेज। तो रेन गेज का डायग्राम याद रखो, एग्जाम में पूछे तो आप ऐसे करके बना सकते हैं, ठीक। फिर देखिए, और यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है, बाकी कुछ नहीं है कि this instrument that is use to measure rainfall is called rain gauge, right. Figure में आप देख सकते हो इसमें एक फनल होता है जिसकी मदद से जो पानी है वो नीचे जाता रहता है, ठीक है। Rain falling this funnel is collected in a bottle, bottle में कलेक्ट होता है जो वहाँ पे रेन गेज में फिटेड रहता है, और जो वो कलेक्टेड वाटर होता है प्यारे बच्चों उसको फिर हम मेजरिंग जार की मदद से मेजर कर सकते हैं। मैंने आपको बताया ये मेजरिंग जार, ठीक है। फिर जहाँ पर हैवी रेनफॉल होता है वहाँ पर जो रीडिंग है ना वो हम लोग क्या करते हैं, तीन घंटे के बाद, मतलब हर तीन घंटे में वहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है। And the measuring jar reads in millimetre, measuring jar को हम मिलीमीटर्स यानी एम एम में रीड करते हैं। And the gauge is kept in open ground on a thirty centimetre, समझ में आया, मतलब थर्टी सेंटीमीटर के ऊंचाई पे, हाई पे, हाइट पे रख सकते हैं। मैंने आपको बताया ना ऐसे माउंट बना करके उटला टाइप का ऊपर रख सकते हैं, ठीक है। चलो यहाँ तक समझ आया। अब ये डू you know last हम पढ़ेंगे, फिर उसके बाद जो बाकी के बचे हुए टॉपिक्स हैं उनको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि जैसे एक मिलीमीटर में कितना पानी होता है, है ना, डू you know एक मिलीमीटर में कितना पानी होता है। तो देखो बच्चों, अगर हम पानी को कहीं पर भी, मान लो एक मिलीमीटर के हिसाब से बारिश हो रही है, तो अगर हम पानी को कहीं पर भी बहने ना दे, वो कहीं ज़मीन के अंदर भी ना जाए, कहीं बह भी ना रहा हो, कहीं नहीं जा रहा हो, बस हम एक मिलीमीटर पानी को अगर इकट्ठा करते हैं तो वन, देखो यहाँ पे दिया होगा, देखो let us understand this by an example. If one millimetre rainfall occurs over one square kilometre, ठीक है, अगर वन स्क्वायर किलोमीटर में स्क्वायर बनाना चाहिए मुझे, वन स्क्वायर किलोमीटर में पानी को इकट्ठा किया जाए तो वो जानते हो वन मिलीमीटर के हिसाब से दस लाख लीटर पानी जो है वो इकट्ठा हो जाएगा। समझ आया? अब क्योंकि जो बारिश होती है वो इधर उधर नदी नालों में बह जाती है, है ना, कोई ज़मीन में, कभी ज़मीन में सूख जाती है, तो इसकी वजह से पानी का पता नहीं चलता। लेकिन वैसे अगर आपने इकट्ठा किया ना दस लाख लीटर पानी होगा। चलो तो ये तो हो गया। फिर स्नोफॉल को हम कैसे मेजर करते हैं? जैसे रेनफॉल को तो हमने रेन गेज की मदद से मेजर कर लिया, स्नोफॉल को हम कैसे मेजर करते हैं? तो उसको भी मेजर किया जाता है कुछ इसी प्रकार से। देखो जो वो बर्फ के टुकड़े गिर रहे हैं उनको आप इकट्ठा करोगे, ठीक है प्यारे दोस्तों, और फिर उसके बाद मतलब वही snowfall can be measured with the help of rain gauge. Rain gauge की मदद से हम इसको मेजर कर सकते हैं। देखो क्या किया जाता है, कंटेनर में वही जो स्नो पार्टिकल्स हैं उनको इकट्ठा करोगे, फिर उसके बाद उसको गर्म किया जाता है जब तक कि वो मेल्ट ना हो जाए। फिर मेल्ट होने के बाद वो आप, आप क्या कर सकते हो, मेजरिंग जार से मेजर कर सकते हो। देखो आपको बताती हूँ, ये जो 120 मिलीमीटर तक का आइस होता है ना, वो इक्विवेलेंट होता है, किसके इक्वल होता है, तो 10 मिलीमीटर ऑफ रेनफॉल, ठीक है, 10 मिलीमीटर ऑफ रेनफॉल के इक्वल होता है, ठीक है दोस्तों। चलो भाई यहाँ तक आप सभी लोगों को बातें समझ में आ गई। तो यहाँ पे हमने टाइप्स ऑफ रेनफॉल भी देख लिए और जो रेन गेज होता है इसको भी हमने समझ लिया। अभी अगले वीडियो में हमें ये फॉग, ड्यू एंड फ्रॉस्ट देखना है, फिर, फिर क्या देखना है, effects of precipitation and acid rain. उसके बाद आपका ये चैप्टर हो जाएगा फिनिश, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं बहुत ही जल्द हम लोग अगले वीडियो में। सब लोग अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।